नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि कानून पर संग्राम के बीच किसानों से मिले पीएम मोदी। दिल्ली के बॉर्डर पर 20 दिनों से किसान केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को गुजरात में किसानों और एक स्थानीय स्वयं सहायता समूह के सदस्यों से मुलाकात की। विभिन्न परियोजनाओं के शिलान्यास के सिलसिले में एक दिवसीय दौरे पर धोर्डो गांव पहुंचे मोदी से मिलने वाले अधिकांश किसान पंजाबी थे जो यहां बस गए हैं। बता दें, परियोजनाओं के शिलान्यास के लिए एक सीमावर्ती जिले में आयोजित कार्यक्रम के इतर प्रधानमंत्री किसानों और स्वयं सहायता समूहों के सदस्यों से अलग-अलग मुलाकात हुई। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ का एक टर्फ चक्रवाती कम दबाव के क्षेत्र में बदल रहा है। ये एक कम दबाव का क्षेत्र दक्षिणी अरब सागर और मध्य अरब सागर में गुजरात के तट तक बना हुआ है। वहीं एक दूसरा चक्रवाती क्षेत्र दक्षिणी राजस्थान के ऊपर देखने को मिल रहा है। इसका असर राज्य के मौसम पर अगले तीन दिनों तक देखने को मिलेगा। इसमें राज्य के रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, चतरा, गिरिडीह और दुमका में बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही 17 दिसंबर तक लगातार तापमान में गिरावट होने की संभावना है। झारखंड में आज से खुलेंगे स्कूल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आपदा प्रबंधन विभाग की समीक्षा बैठक की, जिसमें मंत्री बन्ना गुप्ता भी उपस्थित रहे। इस बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। बैठक में तय किया गया कि कोरोना लॉकडाउन के समय से बंद पड़े स्कूल और कॉलेजों में आज से पढ़ाई की शुरू हो जाएगी। शुरुआत में सिर्फ दसवीं से बारहवीं क्लास तक के बच्चे की कक्षा शुरू करने की अनुमति दी गई है। साथ ही medical college, dental college, nursing college में पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी। बता दें, इसके अलावा सरकारी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी खोल दिए जाएंगे। सरकार ने ऑनलाइन पढ़ाई की सुविधा भी चालू रखने का निर्देश दिया है। झारखंड सरकार के आठ बड़े फैसले। सरकार का ऐतिहासिक फैसला, सड़क दुर्घटना के मृतक के आश्रित को एक लाख रुपए का मुआवजा राशि दिया जाएगा। यह मुआवजा राशि आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा दिया जाएगा। शादी समारोह जैसे आयोजन में सरकार ने थोड़ी राहत देते हुए बाहर मैदान में हुए आयोजन में 300 लोगों को सम्मिलित होने की अनुमति दे दी है, जबकि होटल या बैंकेट हॉल के अंदर आयोजन पर 200 लोगों को ही अनुमति प्रदान की गई है। धार्मिक स्थलों और अनुष्ठानों या आयोजनों में 200 लोगों को हिस्सा लेने की अनुमति दी गई है। फिलहाल स्विमिंग पूल, पार्क और सिनेमा घरों को बंद रखने का फैसला सरकार ने किया है। सर्पदंश से मर जाने वाले लोगों को मुआवजा राशि देने का प्रावधान है, लेकिन लोगों को जानकारी का अभाव है। इसके लिए व्यापक तौर पर प्रचार प्रसार करने का भी फैसला सरकार ने लिया है। मुख्यमंत्री सोरेन की पहल पर 24 बेटियां को कराया जा रहा लिफ्ट। काफी दिनों से तमिलनाडु में प्रताड़ित की जा रही झारखंड की 24 बेटियां बुधवार सुबह एयरलिफ्ट कर रांची लाई जा रही है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बीते मंगलवार को श्रम विभाग के अधिकारियों को इन लड़कियों की सकुशल वापसी सुनिश्चित कराने का आदेश दिया था।
काफी प्रयास के बाद धोखेबाजी की शिकार इन लड़कियों को मंगलवार शाम कोयम्बटूर से बस से चेन्नई एयरपोर्ट पहुंचाया गया। वहां से सभी ने देर शाम दिल्ली की उड़ान भरी। ये दिल्ली से दूसरे उड़ान भरकर बुधवार सुबह साढ़े आठ बजे रांची पहुंचेंगी। बता दें सभी बच्चे सरायकेला, खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम की हैं। बिजली दर में 27 प्रतिशत बढ़ोतरी का प्रस्ताव। कोरोना संकट काल में बिजली दर में बढ़ोतरी नहीं होने पर दर बढ़ाने की पुनर्विचार याचिका दाखिल करने के बाद अब झारखंड बिजली वितरण निगम ने अगले वित्तीय वर्ष का टैरिफ पिटीशन दाखिल किया है। निगम ने विद्युत नियामक आयोग को वित्तीय वर्ष 2021-22 का टैरिफ पिटीशन सौंपा है, जिसमें वर्तमान दर में 27 प्रतिशत तक बढ़ोतरी का प्रस्ताव है। इसके साथ ही बिजली वितरण निगम ने आठ हजार तिरासी करोड़ के वार्षिक राजस्व की अपेक्षा भी दाखिल किया है। राज्य के हर प्रखंड में पाँच एकड़ की नर्सरी, गैर वन क्षेत्रों में भी पौधारोपण। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के हर प्रखंड में कम से कम पाँच एकड़ जमीन में नर्सरी लगाने का निर्देश दिया है। साथ ही वन क्षेत्रों के विस्तार के लिए जंगल के साथ गैर वन क्षेत्रों में भी बड़े पैमाने पर पेड़ लगाने को कहा है। उन्होंने कहा है कि जहां ओपन जंगल है उसे मॉडरेट जंगल और मॉडरेट वन क्षेत्र को सघन वन क्षेत्र बनाने के लिए कार्ययोजना तैयार की जाए। बता दें देवघर, पाकुड़, दुमका और धनबाद जैसे जिलों में सघन वन क्षेत्र को बढ़ाने की दिशा में पहल करने का निर्देश अफसरों को दिया है। वे मंगलवार को वन एवं पर्यावरण विभाग की समीक्षा कर रहे थे। निजी इंटर कॉलेजों की बहालियों में अब नहीं चलेगा पैसा का खेल। वित्त रहित इंटरमीडिएट कॉलेजों में शिक्षकों व अन्य पदों पर नियुक्ति में अब न तो कॉलेज प्रबंधन की मनमानी चलेगी और न ही किसी भी स्तर से भाई भतीजावाद तथा पैसा पैरवी का खेल ही चलेगा। बता दें इन पदों पर होने वाली नियुक्ति में अब राज्य सरकार तथा झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की भी भागीदारी रहेगी। नियुक्ति में गड़बड़ी रोकने के लिए पहली बार इंटर कॉलेज शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मचारी नियुक्ति नियमावली 2020 गठित की जा रही है। राज्य सरकार प्रस्तावित नियमावली में शिक्षकों एवं अन्य पदों पर नियुक्ति की शर्तें तय कर रही है। झारखंड में 209 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से अंठानबे, पूर्वी सिंहभूम अड़तीस, धनबाद पंद्रह, बोकारो चौदह, पश्चिमी सिंहभूम तीन, रामगढ़ आठ, हजारीबाग पाँच, सरायकेला खरसावां एक, देवघर दो, कोडरमा एक, पलामू पाँच, गढ़वा छः, गुमला एक, खूंटी एक, गोड्डा पाँच, लोहरदगा एक, साहिबगंज तीन, चतरा एक व जामताड़ा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस पंद्रह सौ अठहत्तर है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के तहत चयनित विशेषज्ञ चिकित्सकों तथा चिकित्सा पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र अब 29 दिसंबर को मिलेंगे। बता दें पहले यह नियुक्ति पत्र का वितरण बुधवार को निर्धारित था, लेकिन अब परिहार्य कारणों से इसे स्थगित कर दिया गया है। बताया गया है कि 29 दिसंबर को सरकार के एक साल पूरे होने के अवसर पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे।
पॉलिटेक्निक संस्थानों में 18 दिसंबर तक नामांकन। झारखंड के सरकारी व गैर सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों में झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद द्वारा द्वितीय काउंसलिंग के आधार पर आवंटित सीटों पर नामांकन अब 18 दिसंबर तक हो सकेगा। बता दें, पहले नामांकन की अंतिम तिथि 15 दिसंबर निर्धारित थी। उच्च तथा तकनीकी शिक्षा विभाग की स्वीकृति पर पार्षद ने नामांकन की तिथि बढ़ा दी है। बोकारो डीसी ने शिकायतों के त्वरित निष्पादन के लिए हेल्प डेस्क ऐप का उद्घाटन किया। बोकारो के उपायुक्त राजेश सिंह ने मंगलवार को चास नगर निगम के कार्यालय परिसर में शिकायतों के त्वरित निष्पादन के लिए ऑनलाइन आवेदन हेल्प डेस्क ऐप का उद्घाटन किया। इस ऐप के माध्यम से चास नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत स्वच्छता, कर संग्रह, जल आपूर्ति, एलईडी लाइट इत्यादि के प्राप्त शिकायतों का निष्पादन 24 घंटे के अंदर किया जाएगा। मोदी सरकार किसानों को आत्मनिर्भर बना रही, पलामू सांसद। पलामू के शिवाजी मैदान में भाजपा की ओर से प्रमंडल स्तरीय किसान पंचायत का आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता पलामू जिला अध्यक्ष नरेंद्र पांडे ने की। बता दें, इस मौके पर डॉक्टर गोस्वामी ने कहा कि कृषि सुधार कानून का विरोध किसान नहीं बल्कि किसान की आड़ में विपक्ष कर रही है। राज्यपाल से जेपीएससी अध्यक्ष ने की मुलाकात। झारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अमिताभ चौधरी मंगलवार को राजभवन पहुँचे। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने उनसे विश्वविद्यालय शिक्षकों के लंबित प्रोन्नति, बैकलॉग नियुक्ति के साथ साथ विश्वविद्यालय महाविद्यालय में रिक्त पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया की पूरी जानकारी ली। बता दें, जेपीएससी के अध्यक्ष अमिताभ चौधरी ने कुलाधिपति को रिक्त पदों की विस्तार से जानकारी दी। जेपीएससी को 2500 से ज़्यादा पदों पर नियुक्ति के लिए परीक्षा के बाद रिजल्ट निकालना है। तमाम पद साल 2006 से खाली पड़े हुए हैं। अवैध खनन पर हर हाल में रोक सुनिश्चित करे सीएम। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में अवैध खनन रोकने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के विभिन्न जिलों में हो रहे अवैध खनन पर रोकथाम के लिए कड़े कदम उठाए जाएँ। खान एवं भूतत्व विभाग राज्य के विभिन्न अवैध बालू घाटों और पहाड़, चट्टान इत्यादि जगहों पर अवैध पत्थर खनन सहित सभी अवैध माइनिंग पर प्रभावित रूप से अंकुश लगाने की दिशा में कार्य करे। खूंटी के कारा में जंगली भालुओं के हमले। खूंटी के कारा प्रखंड के ग्रामीण इलाकों में जंगली भालुओं का हमला थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसके कारण ग्रामीणों में खौफ है। कारा पंचायत के हंसबेड़ा गाँव निवासी पेड़ो देवी और सहनाई टोली की सलोनी बोदरो को दो जंगली भालुओं ने हमला कर घायल कर दिया। बता दें, दोनों महिलाओं को परिजनों ने कारा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया, जहाँ उनकी स्थिति खतरे से बाहर है। लातेहार के बरवाडीह स्टेशन पर ट्रेन ठहराव की मांग को लेकर रेल चक्का जाम। लातेहार जिला के बरवाडीह स्टेशन पर पलामू एक्सप्रेस, शक्तिपुंज और इंटरसिटी आदि यात्री ट्रेन ठहराव की मांग को लेकर स्थानीय लोगों ने लगभग 45 मिनट तक ट्रैक जाम कर दिया। बता दें, ट्रैक जाम रहने के कारण Garhwa road Barkakhana railway line पर ट्रेनों का आवागमन बाधित रहा। ट्रैक जाम करने के कारण मंगरा स्टेशन पर डाउन शक्तिपुंज एक्सप्रेस 45 मिनट तक खड़ी रही।
झारखंड में 29 से शुरू होगी सीएम रोजगार सृजन योजना। झारखंड की हेमंत सरकार 29 दिसंबर को अपने कार्यकाल का एक साल पूरा करने वाली है। राज्य के युवाओं को लॉकडाउन की मार से उबारने के लिए सरकार इसी दिन मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरू करने जा रही है। इस योजना के तहत हेमंत सरकार बेरोजगार को ऋण अनुदानित ब्याज दर पर उपलब्ध कराएगी। इस योजना का एसटी, एससी व ओबीसी और अल्पसंख्यकों को भी लाभ मिलेगा। बता दें, इसके तहत पचास हजार से पच्चीस लाख तक का ऋण लोगों को दिया जाएगा। झारखंड में मुस्लिमों को मिले 10 प्रतिशत आरक्षण, इरफान अंसारी। झारखंड कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष और जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने झारखंड सरकार से मांग की है कि राज्य में मुसलमानों को 10 फीसदी आरक्षण दिया जाए। उन्होंने कहा है कि सरकार को मुसलमानों के भविष्य के बारे में भी सोचना चाहिए। डॉक्टर अंसारी ने कहा कि अब तक की सरकारों और पार्टियों ने मुसलमानों को उलझाकर रख दिया है। जामताड़ा में बनेगा एयरपोर्ट, युवा बनेंगे पायलट। झारखंड के जामताड़ा जिले में एयरपोर्ट एवं पायलट ट्रेनिंग सेंटर खोलने की मांग को लेकर झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष सह जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। इस दौरान उनके साथ कमर्शियल पायलट वेद बरुआ भी मौजूद थे। विधायक इरफान अंसारी ने बताया कि मुख्यमंत्री ने इसे गंभीरता से लेते हुए नागरिक उड़ान सलाहकार अजय श्रीवास्तव से बात की और इसे धरातल पर उतारने का निर्देश दिया। झारखंड में अब सिर्फ 400 में कोरोना की आरटीपीसीआर जांच। कोरोना वायरस महामारी के कम होते असर के बीच झारखंड में अब सिर्फ चार सौ रुपये में ही कोरोना संक्रमण की आरटीपीसीआर जांच होगी। आरटीपीसीआर से कोरोना की जांच कराने के लिए निजी जांच लैब और प्रयोगशालाओं के लिए सरकार ने फिर से एक बार संशोधित दर मंगलवार को तय की है। बता दें, निजी लैब में अभी तक प्रति सैंपल आठ सौ रुपये तक आरटीपीसीआर से जांच की दर तय थी। खेल अकादमी की प्रगति से मुख्यमंत्री असंतुष्ट। झारखंड के मिशन ओलंपिक गोल्ड पर ब्रेक लगने जा रहा है। बता दें, राज्य सरकार व सीसीएल के बीच ओलंपिक के लिए खिलाड़ियों को तैयार करने को लेकर 17 जून 2015 में हुए एमओयू को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रद्द करने का आदेश दिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खेल अकादमी की प्रगति से असंतुष्ट हैं। वे काफी दिनों से एमओयू रद्द करने पर विचार कर रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.